हेलो स्टूडेंट, आज हम क्लास सिक्स का social science का चैप्टर टू latitude और longitude के बारे में डिस्कस करेंगे। latitude longitude के बारे में डिस्कस करने से पहले हमने पीछे अपनी क्लास के फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा कि जो हमारी अर्थ है वो अर्थ का अर्थ का साइज है वो एक स्पेरिकल शेप है, स्पेराइट शेप है, यानी कि अर्थ के जो पोल्स हैं, नॉर्थ पोल्स और साउथ पोल, यहाँ पर हमारी अर्थ जो है फ्लैट है, यानी कि चपटी हुई है थोड़ी सी। तो हमारी अर्थ का जो पूरी तरह साइज है वो गोल नहीं है, एक स्पेरिकल मॉडल में है। तो इसको हमने एक, इसको शो करने के लिए एक ग्लोब, ग्लोब का हमने जो ग्लोब सबके घरों में आप देखते होंगे, ग्लोब को लिया और उसके साइज को उसी तरह से लिया जिस तरह से हमारे अर्थ का साइज है। तो ये दिमाग पहले the first globe the were built by the ancient Greek और अराउंड द 150 बीसी। 150 बीसी के आसपास प्राचीन जो ग्रीक शासक थे उन्होंने क्या किया, 150 बीसी के आसपास एक ऐसा मॉडल लिया जो ग्लोब का कि जो एक अर्थ के अर्थ जैसा दिखता था, अर्थ जैसा सेम था, जिसमें तो ग्लोब अगर नॉर्थ और साउथ इसमें दो पोल बनाए और अर्थ जैसा दिखता था। और एक तरह से हम देख सकते हैं स्टूडेंट ग्लोब को जिस तरह से हम अपने घरों में स्वेटर बुनते हैं और जो स्वेटर का जो ऊन होता है, वुलन होता जो होता है, उसका जो गोला हम राउंड अप में बनाते हैं और उसमें अंदर एक सलाई डाल दें तो वो पूरी तरह एक ग्लोब का एक मॉडल हमें दिखाई देता है। क्योंकि हमारी अर्थ जो है इसी आकार शेप की है, स्पेराइट शेप की है, और इस ग्लोब को भी हमने spheroid shape north pole south pole को ऐसे बनाया जिससे हम अपनी अर्थ के बारे में जान सकें, अर्थ का रिप्रेजेंट कर सकें। तो ये ग्लोब क्या है जो अर्थ को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, a globe is a spherical model of the earth mountain and the mounted mounted on an axle to allow rotation. एक ग्लोब एक ऐसा स्पेरिकल मॉडल है जिसे हम एक एक्स एक्सिस पर जिसे हम एक्सिस पर क्या कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। ठीक है, इसको रोटेट करते हैं। अब एक्सिस क्या है, क्योंकि हमारी जो अर्थ है, ग्लोब जो अर्थ है वो क्या है, थोड़ा सा झुकी हुई है, थोड़ा साइड में झुकी हुई है और इस झुकने के कारण और ये किस पे झुकी हुई है? एक एक्सिस एक एक्सिस पे, यानी कि अक्ष पे झुकी हुई है, क्योंकि ये इमेजिंग लाइन इसको भी माना है, थोड़ी सी झुकी होती है और इस एक्सिस पे ग्लोब क्या करता है? रोटेशन करता है। ये ग्लोब की हमें अगर हम बात करें, ग्लोब की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है? तो ग्लोब की हमें किसी भी चीज़ की लोकेशन जानने के लिए, अगर हम किसी अर्थ एक बहुत बड़ी अर्थ है हमारी, उसका शेप बहुत लॉन्ग है, डायमीटर इसका ट्वेल्व थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड के आसपास होता है। और ये नॉर्थ ग्लोब में नॉर्थ और साउथ पोल की जो दूरी है वो 12,700 किलोमीटर के आसपास होती है, जो कि इसका एक डायमीटर भी कहा जाता है। इतनी बड़ी अर्थ पर हम अपनी लोकेशन को कैसे जान पाएँ? हम अपने कॉलेजेस की लोकेशन, हम अपने ऑफिसेस की लोकेशन, हम अपने क्लासरूम की लोकेशन, इन सब की लोकेशन को जानने के लिए हम अपने कंट्री की लोकेशन, हम अपने कॉन्टिनेंट की लोकेशन, हम अपने सी की लोकेशन, हम अपनी रिवर की लोकेशन या अपने हाउसेस की लोकेशन, इन सब की लोकेशन जानने के लिए हमें ग्लोब की क्या ज़रूरत पड़ती है? ज़रूरत पड़ती है। और इस तरह से हमने ग्लोब पर कुछ ऐसी इमेजिंग लाइन बनाई जिससे हम उसे कुछ डिग्रियों में डिस्ट्रीब्यूट कर कर, मिनट डिग्री में डिस्ट्रीब्यूट कर कर हम एग्जैक्ट लोकेशन जान पाएँ कि हम कितने डिग्री पर, कितने मिनट पर कहाँ पर खड़े हुए हैं और कहाँ पर हमारे हाउसेस हुए हैं। इन्हीं इमेजिंग लाइनों को हम क्या कहते हैं? latitude और longitude. तो आगे देखेंगे स्टूडेंट, यहाँ से देखेंगे the between the between distance between the four to through centre of the earth 12,700 kilometre, ये हमने बता दिया डायमीटर होता है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, ग्लोब पर जो है वो लोकेशन पता करने के लिए ग्लोब का सहारा लेते हैं। तो ग्लोब पर दो तरह की लाइंस हैं जिसे इमेजिंग लाइन कहते हैं, एक latitude और एक longitude. तो सबसे पहले latitude की बात करेंगे। These line, latitude क्या है? These line of latitude are draw round of the earth parallel to the equal circle. ऐसी लाइन ग्लोब पर, ऐसी लाइन जो, ऐसी लाइन जो यहाँ से देखेंगे, ऐसी लाइन जो ज़ीरो डिग्री के, यानी कि जो पैरेलल है, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल है, जो लाइन ईस्ट से वेस्ट है और हॉरिजॉन्टल है, ऐसी लाइन को हम latitude कहते हैं। ऐसी लाइन को क्या कहेंगे? latitude कहेंगे। एक बार और देखेंगे। These line of latitude are draw round of the earth parallel to the equal circle, यानी कि पैरेलल है। देखिए यहाँ से देखिए स्टूडेंट, ये सब पैरेलल है और ये ईस्ट से वेस्ट बहती है, ईस्ट से वेस्ट लाइनें हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, इमेजिंग लाइन है, कोई अर्थ पे ऐसा नहीं है किसी ने इस लाइनों को खींचा है। ये इमेजिंग लाइन है, ये ईस्ट से वेस्ट की तरफ, ठीक है। इससे पहले हम यहाँ डिस्कस करते हैं स्टूडेंट, हम जो ग्लोब है, जो हमारी अर्थ है, उस पर जो latitude है, कुछ इंपॉर्टेंट latitude है, जैसे जीरो डिग्री, क्योंकि अर्थ को हमने जो सबसे बड़ी latitude है उसको हमने जीरो डिग्री मान लिया। इससे ऊपर हम आगे डिग्रियाँ मान लिए, दस, बीस, तीस ऐसे डिग्रियाँ मान लेंगे। इन डिग्रियों को हमने क्यों माना, मिनट को क्यों माना? क्योंकि हम किसी भी चीज की, किसी भी प्लेस की एग्जैक्ट लोकेशन के जाने, यानी कि हम जी यहाँ अगर हम इस जो सबसे बड़ी latitude है अर्थ की, अगर यहाँ हम खड़े रहते हैं तो कोई व्यक्ति हमसे ये कह सकता है कि हम जीरो डिग्री पर खड़े हैं। तो ये जो सबसे बड़ा latitude है, यानी कि जिसे हम इक्वेटर के नाम से भी जानते हैं, किससे जानते हैं? इक्वेटर के नाम से जानते हैं। ये इक्वेटर क्या करता है? ये अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। अब यहाँ से देखेंगे, अर्थ को दो पार्ट में क्या कर देता है? डिवाइड कर देता है। एक है नॉर्थ हेमिस्फीयर और एक है साउथ हेमिस्फीयर, ठीक है। ये डिवाइड कर देता है, एक है नॉर्थ हेमिस्फीयर और एक है साउथ हेमिस्फीयर। यानी कि इसको नॉर्थ हेमिस्फीयर को हिंदी में कहते हैं स्टूडेंट उत्तरी गोलार्ध, और साउथ हेमिस्फीयर को इंग्लिश में हिंदी में कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध। यानी कि इक्वेटर हमारी अर्थ को दो, या तो यहाँ से दो हेमिस्फीयर बन जाते हैं, नॉर्थ हेमिस्फीयर और साउथ हेमिस्फीयर। और यहाँ पर क्या थे? दो पोल थे, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। अब देखिए हमने क्या क्या जाना, एक्सिस के बारे में जाना, और इस अर्थ के दो हेमिस्फीयर हैं, नॉर्थ हेमिस्फीयर, साउथ हेमिस्फीयर, इसके बारे में जाना और पोल के बारे में जाना। latitude के बारे में हम देखो देख ही रहे हैं। latitude क्या है? जीरो डिग्री latitude, यानी कि सबसे बड़ी latitude होती है। इसको स्टूडेंट ग्रेट सर्किल भी कहते हैं। ये, ये latitude को हम क्या कहते हैं? Great circle, great circle.
ग्रेट सर्किल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रेट सर्किल। इस लैटी ज़ीरो डिग्री latitude को हम क्या कहते हैं? ग्रेट सर्किल के नाम से जानते हैं। ज़ीरो डिग्री latitude को हम ग्रेट सर्किल के नाम से जानते हैं। अब ज़ीरो डिग्री latitude से ऊपर हम चलेंगे, देखिए 20 डिग्री, 40 डिग्री, 60 डिग्री, यानी कि जो यहाँ हमने बताया आपसे कि ये नॉर्थ हेमिस्फीयर है और ये साउथ हेमिस्फीयर है। तो अगर हम ऊपर को चलेंगे तो ये पूरा नॉर्थ हो गया, ये क्या हो गया? नॉर्थ हो गया, और ये क्या हो गया? साउथ हो गया। अगर कोई व्यक्ति, अगर यहाँ पर कोई पर्सन यहाँ पर प्लेस पे खड़ा है तो हम उसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या बताएँगे स्टूडेंट? कहेंगे कि वो 20 डिग्री नॉर्थ में खड़ा है। किधर खड़ा है? नॉर्थ, यानी कि ये 20 डिग्री नॉर्थ की लाइंस है। अगर कोई इधर 20 डिग्री पे खड़ा है तो हम कहेंगे 20 डिग्री साउथ पे खड़ा है। ऐसे ही हम किसी भी कंट्री, किसी भी स्टेट, किसी भी देश के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि ये कोई भी देश हो सकता है 20 डिग्री पर, जैसे एग्जाम्पल की अगर बात करें, अगर इसके एग्जाम्पल की हम स्टूडेंट बात करें तो महाराष्ट्र जो कि हमारे इंडिया का एक स्टेट है, महाराष्ट्र में एक जगह है चंद्रपुर, चंद्रपुर और एक ब्राजील जो कि साउथ अमेरिका का एक देश है, में एक प्लेस है जिसका नाम है बेलो होरिजोंटे। ये दोनों प्लेस, ये दोनों प्लेस कोलकाता का चंद्रपुर और ब्राजील यानी कि साउथ अमेरिका का एक शहर है ब्राजील, उसका शहर है बेलो होरिजोंटे, बेलो होरिजोंटे। ये दोनों शहर किस पर है? 20 डिग्री नॉर्थ पर है। ब्राजील यानी कि ब्राजील शहर साउथ अमेरिका का ब्राजील का बेलो होरिजोंटो प्लेस और महाराष्ट्र का चंद्रपुर दोनों ही 20 डिग्री पर हैं। ये हम ग्लोब के इस डिग्री से पता कर पाते हैं। उसी तरह से अगर कोई शहर 20 डिग्री 0 डिग्री के नीचे यानी कि ये साउथ हेमिस्फीयर में होगा तो हम उसे 20 डिग्री साउथ कहेंगे। क्या कहेंगे? 20 डिग्री साउथ करेंगे। तो इस तरह से जो भी ये लाइंस हैं, जो ईस्ट से वेस्ट जो लाइन हो जाती हैं, जो हॉरिजॉन्टल हैं, इन लाइनों को ही हम क्या कहते हैं? latitude कहते हैं। इन लाइनों को क्या कहते हैं? latitude कहते हैं। तो अब आगे हम देखेंगे इंपॉर्टेंट पैरेलल ऑफ latitude. कुछ इंपॉर्टेंट पैरेलल ऑफ latitude हैं हमारी अर्थ पर। वो इंपॉर्टेंट पैरेलल latitude क्या है? देखिए, ये हमने बताया जीरो डिग्री latitude, जिसे हम इक्वेटर के नाम से जाते हैं। ये बहुत, इसे ग्रेट सर्किल के भी कहते हैं। ये सबसे बड़ी latitude है हमारी अर्थ की। दूसरी latitude है हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर।
ये 23 half north degree 23 half north degree की एक लाइन बनती है जो कि इंपॉर्टेंट latitude है, जिसे हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्या कहते हैं? Tropic of cancer. एक 66 हाफ नॉर्थ डिग्री की एक लाइन बनती है जिसे हम कहते हैं आर, आर, आर्कटिक सर्किल। क्या कहते हैं? Arctic circle. तो ये नॉर्थ में बनना है इसलिए नॉर्थ में है। अब इक्वेटर के नीचे आप देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये भी इंपॉर्टेंट latitude है जो पैरेलल है सबके। ये 23 हाफ साउथ डिग्री बनता है। और फिर दूसरा है अंटार्कटिक सर्किल, ये 66 हाफ नॉर्थ डिग्री बनता है। तो इस तरह से ये इंपॉर्टेंट latitude है। Arctic circle, tropic of Cancer, equator, tropic of Capricorn, Antarctic circle, ये सारी क्या है आपकी इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स हैं। इसको आपको लर्न करना है स्टूडेंट। नेक्स्ट क्लास में हम और आगे इसके बढ़ते हुए और longitude के बारे में बात करेंगे। Thank you.